बच्चों, अभी हमने बातचीत की कि हमें समय कैसे पता चलता है। आप में से कई बच्चों ने मुझे बताया कि हमें समय पता चलता है घड़ी से। तो आइए देखते हैं कि घड़ी कैसे बनती है। तो घड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक फेस चाहिए होता है, यानी घड़ी का मुंह। घड़ी के मुंह पे हमें एक और चीज़ दिखती है, क्या आपको पता है? हम्म, उसमें हमें दिखते हैं दो हाथ। जैसे हमारे दो हाथ हैं, वैसे ही घड़ी के भी दो हाथ और एक मुंह है। तो अब दो हाथों में से एक हाथ थोड़ा बड़ा होता है और एक हाथ उससे छोटा होता है। तो जो बड़ा हाथ होता है वो हमें बताता है मिनट, यानी वो मिनट हैंड होता है, और जो छोटा है वो है आवर हैंड, जो हमें घंटे बताता है। दोनों हैंड्स के साथ घड़ी में कुछ नंबर्स भी होते हैं, जिन नंबर्स से हमें पता चलता है कि टाइम क्या हो रहा है। तो चलिए अब इन दो हैंड्स, घड़ी का ये जो मुंह है और ये जो नंबर्स हैं घड़ी के वन से लेकर ट्वेल्व तक, इन्हें का इस्तेमाल करके आज हम घड़ी बनाते हैं। सबसे पहले मैंने लिया ट्वेल्व नंबर। ट्वेल्व नंबर लगता है बिल्कुल घड़ी के सेंटर में ऊपर, तो मैंने इसे यहाँ रख दिया। अब उसके बाद जो सिक्स नंबर होता है वो जाता है बिल्कुल ट्वेल्व के नीचे, यहाँ ट्वेल्व, यहाँ सिक्स। अब जो थ्री होता है वो जाता है बिल्कुल राइट कॉर्नर में इधर, और थ्री के बिल्कुल सामने लगता है कौन सा नंबर है ये? नाइन। वेरी गुड। अब थ्री से पहले और ट्वेल्व के बाद कौन से नंबर्स आएंगे? वन, और थ्री के पहले कौन सा नंबर आता है? टू। तो ये लग गए वन और टू। तो अब हमारे पास कौन कौन से नंबर हो गए? Twelve, one, two, three. Three के बाद कौन सा आएगा? फोर। वेरी गुड। अब हमने यहाँ पे लगा दिया फोर। अब फोर के बाद कौन सा नंबर आएगा, क्या आप मुझे बता सकते हैं? फोर के बाद और सिक्स से पहले कौन सा नंबर आता है? बिल्कुल सही, ये है नंबर फाइव। तो यहाँ पे आएगा फाइव। तो अब हमारे twelve, one, two, three, four, five और सिक्स लग चुके हैं। अब सिक्स के बाद कौन सा नंबर आएगा? इनमें से बताइए कौन सा नंबर आता है सिक्स के बाद? बिल्कुल सही, ये है नंबर सेवन। तो यहाँ पे मैंने लगा दिया सेवन। अब सेवन के बाद और नाइन से बिल्कुल पहले कौन सा नंबर आता है?
बिल्कुल सही, ये है नंबर एट। तो मैंने एट को यहाँ लगा दिया, सेवन और नाइन के बीच में। अब नाइन के बाद कौन सा नंबर आएगा? क्या वो टेन है या वो इलेवन है? बिल्कुल सही, ये नंबर है नंबर टेन। अब टेन के बाद और ट्वेल्व से पहले कौन सा नंबर है हमारे पास? Number eleven. तो बच्चों, ये हमने लगा दिए हमारे नंबर्स। तो अब हमारा फेस जो है उस पर नंबर्स भी लग गए हमारे वन से लेकर ट्वेल्व तक। अब इसमें ये हैंड्स, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि ये जो घड़ी के हैंड होते हैं ये कहाँ लगेंगे? ये लगते हैं घड़ी के बिल्कुल सेंटर में, तो इन्हें हम यहाँ लगा देंगे। तो बच्चों, ऐसे बन गई हमारी घड़ी। अब घड़ी के हैंड्स ऐसे दोनों ये घूम सकते हैं और हमें टाइम बताएंगे। अब आपके मन में ख्याल आ रहा होगा कि मैम हमारे घर में तो सर्कल घड़ी नहीं है, तो क्या किसी और शेप की भी घड़ी हो सकती है? बिल्कुल, हमारी घड़ी जो है वो सर्कल है जो अभी हमने बनाई, पर हमारे घर में अलग-अलग शेप्स की भी घड़ी हो सकती है। स्क्वायर हो सकती है, सर्कल भी हो सकती है, या किसी और शेप की भी हो सकती है, रेक्टेंगल हो सकती है। तो आप भी अपने आसपास देखिए और मुझे बताइए कि आपकी घड़ी कैसी दिखती है। आप उसकी फ़ोटो भी भेज सकते हैं। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और जानते हैं कि घड़ी की मदद से हम टाइम कैसे देखते हैं।